हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम पदार्थ की अवस्था, उनकी अवस्था परिवर्तन व परस्पर क्रिया के बारे में जानेंगे। पदार्थ की तीन प्रकार की अवस्थाएँ पाई जाती है। सबसे पहले हम पदार्थ की अवस्थाओं के बारे में जानते हैं। यहाँ पर हमारे पास एक सिमुलेशन के माध्यम से प्रयोग की व्यवस्था है, जिसमें परमाणु या अणु के रूप में नियॉन, आर्गन, ऑक्सीजन व पानी को सेलेक्ट करने का ऑप्शन है। साथ ही पदार्थ की अवस्था ठोस, द्रव एवं गैस चुनने का भी ऑप्शन है। इसमें जैसे अभी नियॉन अणु का चयन किया हुआ है, इसकी हम ठोस अवस्था को लेते हैं तो कण पास-पास व व्यवस्थित दिखाई देते हैं। यदि द्रव अवस्था लें तो कण दूर व कमजोर बंध से जुड़े हुए स्वतंत्र रूप से गति करते हुए देखे जा सकते हैं। व अंत में गैस अवस्था लें तो हम देख सकते हैं कि कण एक दूसरे से बहुत दूर व बिना आपसी आकर्षण के मौजूद होते हैं। इस प्रकार ऑर्गन व ऑक्सीजन की भी ठोस, द्रव व गैस अवस्था को देखा जा सकता है। अब हम पानी की ठोस अवस्था लेते हैं। इसमें H2O के अणु आपस में हाइड्रोजन बंध बनाए हुए हैं। यदि इसे अब तापीय ऊर्जा दी जाए तो ये हाइड्रोजन बंध टूट जाने से यह ठोस से द्रव अवस्था में बदल जाता है और अधिक समय तक तापीय ऊर्जा देने से गैस में बदल जाता है। इसके ठीक विपरीत यदि हम ताप घटाएँ तो गैस से द्रव व द्रव से ठोस में परिवर्तित हो जाता है। तापमान में हुए परिवर्तन को पात्र पर लगे हुए थर्मोमीटर से देखा जा सकता है।